आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हाय स्टूडेंट्स, तो जो प्रॉब्लम आज हम यहाँ पे सॉल्व करने जा रहे हैं, इस प्रॉब्लम में यहाँ पे हमको क्या गिवन है, क्वेश्चन मेरे से जो पूछना चाह रहा है वो पूछना चाह रहा है कि find the average rate of change of area of a circle. तो एरिया ऑफ सर्कल का एवरेज रेट ऑफ चेंज निकालना है with respect to its radius r, as r is changed from 2 to 2.5। Question मेरे से पूछ रहा है कि rate of change of area with respect to r मेरे पास क्या होगा अगर आर को मैं चेंज कर रहा हूँ 2 यूनिट से 2.5 यूनिट्स तक। तो एक सर्कल जिसका रेडियस मेरे पास स्मॉल आर है, उसका एरिया मेरे पास कितना होगा, area is equal to pi r square. अगर मैं इसको करूँ डिफ्रेंशिएट, अगर मैं इसको करता हूँ differentiate with respect to time, तो यहाँ पे मेरे पास क्या मिल जाएगा, d A upon d t is equal to two pi r d r upon d t. ठीक है, तो क्वेश्चन मेरे से यहाँ पे पूछ रहा है एवरेज रेट, यानी delta A upon delta t is equal to two pi r into delta r by delta t. तो ये हो गया मेरे पास एवरेज रेट। तो क्वेश्चन पूछ रहा है रेट, क्वेश्चन मेरे से टाइम रेट नहीं पूछ रहा है। ठीक है, मैंने डिफ्रेंशिएट तो इसलिए किया है ताकि मुझे ये रिलेशन यहाँ पे मिल जाए। तो क्वेश्चन मेरे से टाइम रेट नहीं पूछ रहा है, ये हम ध्यान देंगे। क्वेश्चन मेरे से पूछ रहा है rate of change of area, यानी कि ये वाली quantity with respect to its radius, यानी ये वाली क्वांटिटी। ठीक है, तो क्वेश्चन मेरे से यहाँ पे बेसिकली क्या जानना चाह रहा है, क्वेश्चन मेरे से यहाँ पे जानना चाह रहा है कि delta A upon delta R का रेशियो क्या होगा। डेल्टा टी और डेल्टा टी तो कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ से मुझे मिल जाएगा delta A upon delta r is equal to simply two pi r. तो अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ एवरेज की, तो अगर मेरे पास ये क्वांटिटी यहाँ से यहाँ तक चेंज हो रही है, तो इन दोनों का एवरेज क्या हो जाएगा, इन दोनों का एवरेज हो जाएगा इन दोनों का मिड पॉइंट, यानी कि 2.25। तो इसको मैं डाल दूंगा आर के अंदर और मुझे मिल जाएगा यहाँ पे आंसर। तो delta A upon delta r जो कि मेरा आंसर है, ये हो जाएगा 2 टाइम्स पाई टाइम्स 2.25। तो ये मेरे पास सिंपली यहाँ पे बन गया 4.5 पाई। तो इस क्वेश्चन का मेरे पास यहाँ पे आंसर हो जाएगा 4.5 पाई, जो कि मैंने यहाँ पे फाइंड कर लिया इस रिलेशनशिप को यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करके और ये रिस्पेक्टिव रेट यहाँ पे फाइंड करके। तो ये मेरे पास हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।